गुड मॉर्निंग बच्चों, वेलकम टू माय चैनल. बेटा आज हम करेंगे Class 7th की मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 10 जो कि डेट 29 अक्टूबर की है। आ, हम Triangle and its properties पढ़ते आ रहे हैं, आ, right angle and Pythagoras property पढ़ेंगे आज हम। चलिए, right angle triangle and square numbers आपको पता होने चाहिए। इसके लिए आप देखिए कि एक ये सिचुएशन है घर की, ठीक है, आपको पेंटिंग करनी है from the wall and it's a height, ये हाइट है वॉल की बेटा 10 मीटर दी हुई है, ये लेडर है, सीढ़ी है ये 8 मीटर की, ठीक है, जो आपने यूज़ की है। अब इसमें पाइथागोरस प्रॉपर्टी निकाल सकते हैं इन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालने के लिए, ठीक है। चलिए ये देखिए, आपको एक एग्जांपल दिया, मैं इसको ऐसे समझा देती हूँ कि, अ, ये है बेटा, यहाँ से पढ़ लेते हैं। अ, एक ग्रीक, अ, ग्रीक फिलोसफर हैं जो पाइथागोरस, उन्होंने ही ये पाइथागोरस प्रॉपर्टी दी थी राइट एंगल ट्राइंगल के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, in right angle triangle the side opposite to the right angle is called, ये जहाँ 90 डिग्री का एंगल बन रहा है उसके सामने वाली साइड को हम क्या कहते हैं, हाइपोटेनियस, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, हाइपोटेनियस। अब जो उन्होंने, अ, पाइथागोरस थ्योरम बताई, प्रॉपर्टी बताई, वो क्या थी, वो प्रॉपर्टी ये थी कि जो हाइपोटेनियस होता है वो वाली जो साइड होती है, अगर हम उसका स्क्वायर करते हैं, हमने सी मान लिया और ये बी मान लिया, ये ए मान लिया, उसका जब हम स्क्वायर करेंगे तो वो जो स्क्वायर होगा, जो बाकी की दो साइड बच गई ना, उनका भी स्क्वायर जब करेंगे और उन्हें जोड़ेंगे तो बराबर आना चाहिए, ठीक है। अगर वो बराबर आता है तो वो राइट एंगल ट्राइंगल है। ये देखिए कैसे, अगर मैंने मान लिया ये वाली साइड मेरी है सी, मेरे पास है 5, ठीक है, और बी है हमारे पास 4 और सी है हमारे पास 3, एग्जाम्पल है बेटा ये। तो 5 का स्क्वायर बेटा कितना होगा, इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस, अ, 4 का स्क्वायर। तो 5 का स्क्वायर 25, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर 16, ये तो 25 है, 9 और 16 कितना होगा, ये भी 25 होगा, तो ये इक्वल आ रहा है, तो ये राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। चलिए एक और एग्जाम्पल है, यहाँ पे हम समझ लेते हैं। एक ट्राइंगल है जिसकी साइड दी हुई है 3, 4 और 5 सेंटीमीटर। आपको बताना है कि राइट एंगल ट्राइंगल बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा। आपको क्या करना है बेटा, जो सबसे बड़ी वाली साइड है उसको हाइपोटेनियस मानना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे हाइपोटेनियस किसको मान लिया, 5 को मान लिया। अब इसका स्क्वायर करेंगे, 5 का स्क्वायर तो कितना आएगा, 25। अब जो दो साइड बच गई उनका भी स्क्वायर करके सम करेंगे, तो फाइव थ्री फोर का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, ये आ गया, ये भी 25 आया, तो दोनों इक्वल आ गए। अब दोनों इक्वल आए तो it will be a right angle triangle, ठीक है, क्लियर हो गया। अगर ये इक्वल नहीं आता है तो it will not be a right angle triangle, ये ट्राइंगल नहीं हो सकता। चलिए let's start the questions. First question है, find out the solution to the initially given situation by the Pythagoras property. बेटा फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में पहले तो ये गलत है, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो ये हमारा हाइपोटेनियस होता है ये हमारा लार्जर साइड होती है, यानी कि बड़ी होती है, लेकिन यहाँ तो ये 10 दिया है और ये 8 दिया है, ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी मैंने इसको थोड़ा सॉल्व करके दिखाया है ताकि हम इसको देख सकें। देखिए मैंने इसको नाम दे दिया ए बी सी, तो ये जो है हाइपोटेनियस का स्क्वायर किस, is equal to ये वाली साइड का स्क्वायर प्लस ये वाली साइड का स्क्वायर। तो ये हमारा एट है, ये टेन है और बी सी हमें नहीं पता है, ठीक है। एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, बी सी का स्क्वायर। ये बेटा इधर जाएगा तो ये माइनस होगा, अब सिक्सटी फोर में से माइनस करेंगे हंड्रेड तो ये माइनस आ जाएगा, माइनस का थर्टी सिक्स। तो फिलहाल के लिए आप इसे आप नहीं कर सकते हैं, तो ये नॉट पॉसिबल, तो ये गलत है। चलिए क्वेश्चन सेकंड देखते हैं। सेकंड में बोला है कि रीना है जो राइट एंगल ट्रायंगल बनाना चाहती है और दो क्वेश्चन है, आपको बताना है कि किसमें वो ट्रायंगल फॉर्म हो सकता है या नहीं। तो ये तो बहुत ही ईजी है बेटा। देखिए फर्स्ट में सबसे बड़ा साइड कौन सी है, नाइन, तो हम इसको क्या मान लेंगे, हाइपोटेनियस। अब इसका नाइन का स्क्वायर करेंगे, एट्टी वन आ गया, ठीक है। सम ऑफ द स्क्वायर, जो दो साइड बच गई एट और सिक्स, इनका स्क्वायर करेंगे, एट का स्क्वायर सिक्स का square sixty four plus thirty six hundred. अब देखिए एट्टी वन और हंड्रेड इक्वल है, नहीं है, तो ये मैंने लिखा है यहाँ पे बेटा, तो it will not be a right angle triangle. इसको इन शॉर्ट में मैंने और करके लिख दिया है, H square is equal to P plus B. बेटा ये जब हमारा ट्राइंगल बनता है ना, तो ये तो आपका एच होता है और ये बेस होता है, इसको हम बी लिखते हैं, और ये परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो ये मैंने ऐसे लिख दिया, पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर एच स्क्वायर, तो यहाँ से भी eighty one not equal to hundred. चलिए इसी का फिर सेकंड है, सिक्स सेंटीमीटर है, एट सेंटीमीटर है, टेन सेंटीमीटर है, तो टेन सबसे बड़ी है, हम इसको हाइपोटेनियस ले लेते हैं, इसका स्क्वायर करेंगे हंड्रेड आएगा, ठीक है। और दो जो साइड बची उनका स्क्वायर करिए, एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का square, sixty four plus thirty six hundred, दोनों साइड इक्वल आई। यहाँ देखिए मैंने शॉर्ट में वैसे करके दिखाया है आपको, ठीक है। चलिए तो दोनों इक्वल हैं तो it will be a right angle triangle, ठीक है, राइट एंगल ट्राइंगल लिख लीजिएगा। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। बेटा थर्ड पे देखो ये डायग्राम बना हुआ है, ये बोल रहे हैं कि जो ए सी है ये आपका फाइव है और जो ए बी है ये आपका थर्टीन है, आपको ये निकालना है, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है। चलिए थर्ड क्वेश्चन में आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए थर्ड में बेटा वही करना है, ये वाली जो साइड है हमने एच मान ली है, ये हमारा बेस होता है और ये हमारा परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो ये देखिए एच का स्क्वायर हमने वही सीखा है, तो थर्टीन का स्क्वायर is equal to five का स्क्वायर, ये हमें नहीं पता है तो हम बी सी का स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थर्टीन का वन सिक्सटी नाइन। स्क्वायर आपको आने चाहिए, स्क्वायर का मतलब है उसी नंबर को दो बार गुणा करना। फाइव को दो बार गुणा करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, थर्टीन को दो बार मल्टीप्लाई करोगे वन सिक्सटी नाइन आएगा। अब वन सिक्सटी नाइन में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करेंगे, क्योंकि ये यहाँ प्लस हो रहा है, इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। इक्वल की दूसरी साइड में जाते ही साइन चेंज हो जाता है। तो आपका जब माइनस करोगे तो बेटा आपका आएगा वन फोर्टी फोर, और जो वन फोर्टी फोर होता है वो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है, तो हमारा बी सी जो आएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फोर्थ क्वेश्चन में बेटा ये आपकी ऐसे ये पिक्चर इसमें से छिप गई है, ये ऐसे पिक्चर बनी हुई है कि लेंथ ऑफ काइट आपको ये निकालना है। ये काइट है, यहाँ काइट उड़ रही है, ठीक है। ये थ्रेड है जो धागा है, और जो ये ग्राउंड से ये चालीस मीटर ऊंची है, यहाँ से ये चालीस मीटर है, और जो ये है आपका डिस्टेंस ये तीस है, आपको ये निकालना है थ्रेड, ठीक है। तो ये कैसे करेंगे ये देखिए, तो आपको लेंथ ऑफ थ्रेड निकालने है बेटा। आप जब आप ऐसे ट्राइंगल बनाओगे तो एक सेकेंड ना, इसको थोड़ा नीचे कर देती हूँ। हाँ, जब आप ट्राइंगल बनाओगे तो आप यहाँ ये काइट है, आपको ये निकालना है, ए सी निकालना है। तो मैंने अभी बताया ये जो होता है ए सी आपका हाइपोटेनस होता है, इसका square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। यहाँ आप बी सी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, ठीक है। दोनों साइड का सम इक्वल होता है ना, तो ये हमें कितना दिया हुआ है बेटा, बी सी हमारा फोर्टी है और ए बी कितना है थर्टी, तो दोनों का जब आप स्क्वायर करोगे सिक्सटीन हंड्रेड और ये आएगा नाइन हंड्रेड, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड होता है ये फिफ्टी का स्क्वायर होता है, तो हमारा ए सी कितना आ जाएगा फिफ्टी मीटर। तो थ्रेड की जो लेंथ है आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, length of thread is equal to कितना आया फिफ्टी मीटर। ठीक है बेटा, यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको सब अच्छे से समझ में आया हो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।